तो अभी एक टेट गंटे बैठो, स्ट्रेटेजी बनाओ, स्ट्रेटेजी की बारे में सोचू, एक्जाम आपको क्लियर करना है, DSSB गा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ तयारी से काम नहीं चलेगा, DSSB में यह मा सोचना कि यार, आपने NIS कर लेना तो पेपर अच्छा हो मेरे नाम है इमान शुसांगवान और आप देख रहे हैं ओई पडले चैनल, आज की इस वीडियो के हम बात करने वाले हैं, कैसे आप DSSB PRD के लिए अपने खुद की स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, ठीक है, और मैं अपनी स्ट्रेटेजी भी आपको बताऊगा, और एक बात अपने learning method के साब से, अपने learning style के साब से, अपनी अलग strategy बनाने पड़ेगी, जिससे कि आपको exam में maximum benefit मेले, ठीक, बात यह है, जब आपको एक strategy बनानी है, तो आपको एक problem को address करना पड़ता है, problem क्या exam में जो problem आती है, exam का pattern समझना पड़ता है, pattern में क्या है, 120 minute में 200 question है, अ अब यह है time bound, means time come है, second चीज क्या है, lock section है, कि अगर आपने कोई भी section एक पर submit कर दिया, तो उस पे आप pre-visit नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से आप, जो आपने question कर चुकी है, उनको review नहीं कर पाएंगे, तो यह दो factor mean है, जिसको देख के, जिसकी base पर आपकी strategy develop करी जान चाहिए, ठीक है, अब इनका solution कैसे होगा, first आपकी strategy, time जो कम है, जो दिख रहा है कि 120 minute में 200 question है, इस strategy आपको ऐसे develop करनी है, जिसकी वजह से आपको यह time कम ना लगी, ठीक है, जैसे मेरी strategy जो थी, उसमें मेरे पास आखरी में 20 minute बच रही थे, ठीक है, means पूरा paper करने के पास जितना मैं कर सकता हूँ, maximum, जब मैं अपना 100% दे दूँगा paper में, जब मेरे पास extra 20 minute बच रही थे, तो ऐसी strategy आपको develop करनी है, मेरे 20 minute बच रही है, तो क्या पता आपके 30 बच जाए या फिर बचने को आपको 2 minute बच जाए, ठीक है, अभी आपको बताऊंगा है, strategy बनानी कै rate क्या है, ठीक है, एक तो आपका score, दूसरा है, आपको कौन-कौन से subject आते हैं, आने का मतलब कौन-कौन से subject आपको कह सकते हो, हाँ यार, अगर इसके 20 question मिल जाए ना, तो मैं उसमें 17+, 18+, ले आऊंगा, ठीक है, तो यह होना चाहिए, first आपके बच जाए, परस्ट आपके ब एक time को देखते वे, एक lock section को देखते वे, ठीक है, अब strategy बनानी कैसे हैं, वो आपको देखना पड़ेगा कि आपके पास score कितना हो जाएगा आपके पास, कितना score का target है आपके पास, ठीक है, और दूसरा क्या है, कितने subject आपको आते हैं, अब इन subject को देखते वे, आपको अ part A, part A में क्या, English, Hindi, Maths, Reasoning G के, और part B, 100 questions, Pedagogy के, subject concerned के, ठीक है, अब वो पहले part A में से, जो 5 subject हैं, उसमें से देखेगा, कि उसे कौन से 2 subject आते हैं, ठीक है, उन में से कौन से 2 subject आते हैं, अब वो 2 subject जैसे कि अब उसने मान लिए कि उसको Hindi अच्छे तरीके साथ है, और Reasoning अच्छे तरीके साथ है, ठीक है, तो उनको वो 40 number means Hindi के 20 और Reasoning के 20, उस 40 में उसको at least 35 plus score करना ही करना है, first strategy to be successful, successful means उसको 140 का target अचीव करना है, ठीक है, अब उस 140 में means उसको पता है कि उसको Hindi आती है, Reasoning आती है, अब उस 40 में वो कितने लाएगा, 35 plus लेके आगा, ठीक है, और अगर वो डिवाइड कर ले, पार्ट A और पार्ट B में 70-70, तो पार्ट A में उसको 70 लेके आने है, अब उस 70 में क्या है, उसने वो भी पता कर लिया कि उसको Hindi strong है और Reasoning strong है, जिसमें उसके पहले जो Hindi और Reasoning है, उस 40 में से उसको 35 number बन रही है, अब बज़े पार्ट A के अब उस 60 में से उसको 35 ही लेके आने है, अगर उनकी Medium Medium भी हुई ना मेंस कि basic basic कुछ कुछ चीज आती भी है, वो 35 अजीव हो जाएगा, क्योंकि 60 का 35 हुआ है कि 50% है थोड़ा से दोबर हुआ, तो वो अजीव हो जाएगा उसका, यह उसने डिसाइड कर लिया पार्ट A के यह कि भाई मेरी मेरी में Hindi और Reasoning Strong है तो इस 40 में 35 लेकिया हुआ, Max, English, GA, मेरी ठीक ठीक नॉर्मल नॉर्मल है, तो इस 60 नमबरों में से 35 और लेकिया हुआ, तो उसके पार्ट A में होगी 70 अब बात आती है पार्ट B की, पार्ट B में ऐसी कोई strategy काम ने करेगी कि आप बना नी पाएगा तो पार्ट B के लिए आपको पढ़ना ही पढ़ेगा, बस पार्ट B के आप टार्गेट रहाँजी, 70 का, रोंड का टार्गेट 70 का रहेगा, ठीक है, अब उस 70 के लिए क्या पढ़ सकता है, NIS पढ़ लेगा, जितने भी previous year है, वो सारे पढ़ लेगा, और अच्छा हो जाए, क्योंकि वो पता ने ना कैसा पेपर दे देते हैं, बहुत गुमा के भी देते हैं, और कभी-कभी बहुत असान भी देते हैं, बस यह है कि NIS आपकी help कर सकती है, बहुत ज्यादा, तो NIS तो must अगर आपको DSSB में अच्छा सुपर करना है तो, ठीक है, अ अगले साथ में भी 25 पर देते हैं, मतलब वो डिवाइड हो जाएगा, चीस आपका आपका TARGET है, 140 है, 150 है, 160 है, 120 है, तो ऐसे आपका पूरा का पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है, तो यह बात होगी, अब, एक्जाम आपको CLEAR करना है, DSSB लिगा, ठीक है, सिरफ और सिरफ और एक स्ट्रेटेजी बनाओ, अच्छी सी, ठीक है, कि भाई, मुझे इसमें इतने माक्स लाने है, और वो TARGET सेट करके चलोगे न, तो तयारी आपकी असान होती चली जाएगी, आगी बात समझ, तो अभी एक ट्रेट गंटे बैठो, स्ट्रेटेजी बनाओ, स्ट्रेज में बात, ठीक है, अब किसी कि डाउट होते हैं, यार, माक्स ना, 120 आ रहे हैं, 100 आ रहे हैं, या फिर 135 आ रहे हैं, रुक जा रहे हैं, तो उस पर वीडियो बनानी है, और और किसी पर टॉपिक पर जो आपको दिक्कत आ रही है, तो बता देना उस पर भी बन जाएगी, ठी पर टॉपिक है, तो टॉपिक है वीडियो कातम करती है, थैंक यू, बाइबाइ, राम राम